बंदू एक आदमी था उसके पास दो पत्नी थी अब दोनों पत्नी में हमेशा जगरा जंजर लडाई जगरा चलता था उसका पती तंग आ गया अपने दोस्त से जाके कहा दोस कुछ रूप्या दो हमको अब हम नहीं रहेंगे घर पर दोनों बहुत लड़ती है अब हम कलकता पंजाब चले जाएंगे दोस कहा कितना दिन रहोगे कलकता पंजाब फिर तो आना पड़ेगा यही जगरा मिलेगा ऐसा उपाय करो की सदा के लिए जगरा समाप्त हो जाए तो क्या करें गाओं के बगल में थोड़ा जमीन खरी दो अब उसमें घर बनाओ और एक पत्नी को पूराना घर आरी पर और एक पत्नी को यहां रख दो दोनों में दूरी बनेगी भेट मुलाका तो होगा नहीं जगरा बनाओ वैसा ही गिया को जमीन खरीदा मकान बनाया और बरी पत्नी को छोड़ दिया पुराना घरारी पर और छोटकी को लेके रख दिया या लेकिन गाओं के औरस सबाज नहीं आई इसको भी आके पराती थी या उसको भी जाके पराता थी या तो यही जाए उसके हाँ अन्य तो वही चली आवे इसके जगरा बंद नहीं हुआ घर हुआ दो जगर लेकिन जगरा बंद नहीं हुआ उसका पती तंग आ गया भाग गया पंजाब और पंजाब गया तो आना नहीं चाह रहा था जब भी आने का विचार हो अई जगरा याद आता था प्रोग्राम कैंसिल दस बारव बरस भीत गया मा का महीना उतर रहा था फागुन का महीना चाह रहा था होली का दीन आ रहा था इनकी बर्गी पत्नी चिठी लिख रही पती के पास पती देब आपके चरन कमलों में मेरे तरब से सादर परनाम और आपके चरन की किर्पा है तो मैं बिल्कुल सब उसल रहा करते हूं ना भोजन का दुख है ना बस्तर का दुख है नो कोई गहना जेवर का दुख है नो कोई स्रिंगार के समान का दुख है और आपके चरण की किर्पा है लेकिन दो बातों की दुख मेरे जीवन में अवज है वो है कि जब मैं दीन में सब काम करने के बाद, असनान करने के बाद भोजन करने के लिए बैठती हूँ तो पती देवाब का याद आता है मैं अभी भोजन कर रही हूँ और मेरे पती का कल कार खाना से काम करके भूखे प्यासे आए होंगे तो मेरे पती को अभी भोजन कौं दिया हूँ और दूसरा दुख जब भोजन के पश्चात रातरी में मैं बिच्छावन पर सोने के लिए जाती हूँ तो आपका याद आता है मैं अभी सो रही हूँ और मेरे पती कल कार खाना से काम करके ठके मादे आए होंगे तो मेरे पती का भी सेवा कौं किया हूँ ये दो दुख बड़ा सता रहा है पती देव मेरे बातों से दुख नो हो तो आगे भागुन का महिना आ रहा है होली का दिन, दो-चार दिन के लिए आना, धर्सन देना और पुनह फिरा पंजाब चला जाना चिठ्ठी गिरा रही थी लेटर बक्स में, गाउं के कोई महिला देख लिया, आई इसके सौतिन को जाके का लिए तुम्हारी सौतिन चिठ्ठी लिखी है, ऐसा नहो की कपड़ा, जेवर, मिठाई, रुप्या, सबसी कहां आजाए तुम भी लिखो चिठ्ठी, कल हो के छोटकी लिख रही है, क्या जी, बारा बरस से पंजाब में घूम रहे हो होटल में मुरगा भात खाते हो, सिनेमा होल में जाते हो, मुह में पान चबाते हो, और रोड पर बुर चर्रा उगाते हो कुछ याद रखते हो, बारा बरस से मेरी जिन्दगी कैसे कट रही है, याद रख लेना आगे होली का दिन आ रहा है, उसमें आपको निश्चित रूप से आना है और चीठी में एक सूची मैं भेज रही हूँ मेरे लिए सारी पेटी कोट, बलाओ, नतिया, बाली, लौके, पाइल, आइना कंहें लेके आना, और यह भी सोच लेना, चीठी का सच्ची पर तिली भी मेरे पास रहेगा एक भी समान कम्मी आया, एक भी समान डुपलिकेट आया, तो एक भी जारू धर्ती पर नहीं दिलेगा चिठी गिरा दिया, चिठी गया पंजाब, इवेचारा परहा, और गया दुकंदार को चिठी दिखा दिया जरा देख लीजे ठीक से, समान दीजे ठीक से, अनता ऐसा नहो कि सारा जारू हमारे पीठ पर परे दुकंदार सही सही समान दे दिया, पोली थीन में लेके आया डेरा पर और अटैची में सजाया, दूँ अटैची समान हुआ, टिकट कटाया गारी में बैठ गया आया एस्टेशन से दुचार किलो मीटर के दूरी पर, इसका घर था, बारे बज़े दिन उस समय कोई रिक्सा टम टम एस्टेशन पर नहीं था, सोचा इतना दूर तो हम पाउपैदल भी जा सकते हैं दोनों हाथ में अटैची उठा लिया, वहां से चला, रास्ते में पसीना भर गया उसको जब घर के निकट आ रहा था, कोई महिलाव इसे देख लिया, और इसके बढ़की पत्नी को जाके कह दिया, देखो जी, तुम्हारे पती चले आ रहे हैं, पंजाब से बढ़की तो समर्वित है पती के साथ, दौरती है, जाती है, पती देव को पैर चुके पर नाम करती है, दोनों हाथ से अटैची लेती है, आगे आगे पती देव, पीछे पीछे चल रही, गई अपने दरवाजे पर घर नहीं गई, इमंदार कितनी है, अटैची रख दिया दरवाजे पर, सबसे पहले पती के लिए बिछावन किया, पती देव बैठ गए, ठाली में चल लाई, पती देव का चरन पकारी, और पंखा लेके बैठ गई, कुछ हाल-चाल पूछ रही है, इतने में गाओं के कोई महिला इसके सौतिन को जाके का दिया, आ गया और दोनो अटैची उसके दरवाजे पर है, जल्दी जाओ ना तो दोनों अटैची कहें, गावन हो जाए, वो आकी है, बड़ी तेजी में, अद दूर से पूछती है क्या जी आ गए, तो इड़रे कहा जहां आ गए, जड़ा सूची ठी निकालिये, और सूची निकालिये, मैं भी सू अटैची लेके आई, और एक-एक समान को मिलाई, सब समान सही था, फिर अटैची में रख लिया, जब छोटकी दोनों अटैची उठा के चल दिया, तो बड़ की खाली हाथ, अपने आंगन की और दरवाजे से चल दिया, तो पती दे बड़ की के पीछे-पीछे चल दिया, गाओं के महिला सब खरी थी, वो कहती है क्या जी, यही तेरा इंसाफ है, यही न्याय है, जब जानते हो दो पतनी तुम्हारे पास है, और बारा बरस पर आए हो, और होली का पर्व है, और दो अटैची लाया, तो वाजिर था दोनों को एक-एक अटैची दे देना, लेकिन तुमने छोटकी को दोनों अटैची दिया, अब बरकी के तीछे खाली हाँ जा रहे हो, यही वाजिब है, पती ने जवाफ दिया, सुन लो, यह जो मेरी छोटकी पतनी है, इसको हमारे समान से प्रेम है, तो समान लेके यह जा रही है, और यह जो मेरी बरकी पतनी है, इसको हमारे जान से फ्रेम है इसलिए जान इसके साथ जा रहा पती बड़ा है कि समान बड़ा है पती किसको मिला है बड़ की आप लोग जीवन भर बेटा बेटी नाती पोता दमाद गाय भैंश मकाम दुकान की भगती करते जिन्दगी भर समान की भगती हो रही है एक भी कवरी काम का हो नहीं रहे है पती किसको मिला है पती किसको मिला बड़ की को जिसको कुछ नहीं चाहिए केवल पती चाहिए भगती वैसा कीजिए भगती दान गुरु दीजिए देवन के देवन